Hello friends, welcome back to GarnishWithRenu. आज हम बनाएँगे homemade bread crumbs. Bread crumbs को आप किसी भी स्नैक को crisp Kurkure बनाने में यूज़ करते हैं और इसे आप सूप या किसी ग्रेवी को थिक करने में भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए आज हम बनाएँगे homemade bread crumbs. Bread crumbs बनाने के लिए हमें चाहिए कुछ ब्रेड्स, तो उसके लिए आपको नई ब्रेड खरीदने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं। यहाँ मैंने ब्रेड के फर्स्ट और लास्ट स्लाइस लिए हैं जो यूज़ नहीं होते, और ये ब्रेड के साइड्स हैं जिन्हें हम अक्सर सैंडविच बनाते वक्त फेंक देते हैं। तो हम इन्हें फेंकेंगे नहीं और इन्हीं से ब्रेड क्रम्स बनाएँगे। सबसे पहले ब्रेड को रफली तोड़ लेंगे। ये देखिए, इस तरह से मैं इन्हें अनइवन रफली तोड़ रही हूँ। अब एक मिक्सी जार में इन्हें हम बारीक पीस लेंगे। ब्रेड के टुकड़े मैंने मिक्सी जार में डाल लिए हैं, इन्हें हम बारीक पीस लेंगे। ये देखिए, ब्रेड का इस तरह से बारीक पाउडर रेडी हो गया है। ये अभी काफ़ी मॉइस्ट है। अब एक पैन को गरम करेंगे। ब्रेड के इस पाउडर को अब हम रोस्ट करेंगे। मीडियम हीट पर कंटिन्यूस चलाते हुए इसे सेकना है। थोड़ी ही देर में यह ड्राई हो जाएगा और गोल्डन ब्राउन कलर आने तक इसे सेकना है। ये देखिए, हमारे homemade ब्रेड क्रम्स बिल्कुल तैयार हैं। इसे एक और बार मैं मिक्सी में चर्न करूँगी, तभी इसका बहुत ही अच्छा टेक्सचर आ जाएगा। ठंडा होने पर आप इसे एयरटाइट कंटेनर में स्टोर करें। ये तीन से चार महीने के लिए बिल्कुल फ्रेश रहते हैं। तो अब नेक्स्ट टाइम बची हुई ब्रेड को फेंके नहीं और इस तरह इस्तेमाल करें। तो दोस्तों, अगर आपको आज की झटपट रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो के नीचे लाइक कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और फ्रेंड्स, जब भी आप सब्सक्राइब करते हैं तो बेल बटन को ज़रूर क्लिक करें, तभी आपको मेरे न्यू वीडियोस दिखेंगे। तो फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.